birsaacademy के वीडियो क्लास में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। चलिए आज हम जानेंगे कि computer kya hai, कंप्युटर के प्रकार, hardware, software और इनपुट डिवाइसेस के बारे में। अगर अच्छा लगे या समझने में आसानी हो, लगे कि आप समझ सकेंगे या हर क्लास करना चाहेंगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए, computer kya hai? कंप्युटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो यूजर द्वारा इनपुट किए गए डाटा में प्रक्रिया करके सूचनाओं को रिजल्ट के रूप में प्रदान करता है। अर्थात कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो यूजर द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करती है। इसमें डाटा को स्टोर, पुनर्प्राप्त और प्रोसेस करने की क्षमता होती है। आप दस्तावेजों को टाइप करने, ईमेल भेजने, गेम खेलने और वेब ब्राउज करने के लिए कंप्यूटर का उपयोग कर सकते हैं। आप स्प्रेडशीट, प्रस्तुतियों और यहाँ तक कि वीडियो बनाने के लिए इसका उपयोग भी कर सकते हैं। यानी कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हम लोग निर्देश देते हैं उसके अनुसार वो काम करते हैं। और डाटा जो भी हम लोग इनपुट करेंगे, जैसे कोई अक्षर हो गया, कोई नंबर्स हो गया, कोई इमेज हो गया, कोई वीडियो हो गया, ये सारा चीज़ को डाटा बोलते हैं। जो भी हम लोग डाटा देंगे उसको प्रोसेसिंग करके हमको रिजल्ट्स के रूप में देता है। ये हमारा एक ये यही काम है कंप्यूटर का। और इसमें जो भी काम होता है ये बिना किसी गलती का होता है। और ये कंप्यूटर शब्द जो है ये कंप्यूट शब्द से होता है, जिसका काम, जिसका मीनिंग होता है गणना करना। यानी कंप्यूटर का सीधा संबंध गणना करने वाले यंत्र से है, जिसमें गति, संचालन, संग्रह क्षमता, शुद्धता, सार्वभौमिकता, विश्वसनीयता, <clears throat> याद रखने की शक्ति के कारण हमारे जीवन के हर क्षेत्र में महत्वपूर्ण होता जा रहा है। कंप्यूटर द्वारा अधिक सूक्ष्म समय में अधिक तीव्र गति से गणनाएं की जा सकती है। कंप्यूटर द्वारा दिए गए परिणाम अधिक शुद्ध होते हैं, यानी जो भी हमको रिजल्ट्स मिलता है कंप्यूटर से प्रोसेसिंग के बाद, उसमें कोई गलती नहीं रहता है। विभिन्न प्रकार के कंप्यूटर। जब अधिकांश लोग कंप्यूटर शब्द सुनते हैं तो डेस्कटॉप या लैपटॉप जैसे व्यक्तिगत कंप्यूटर के बारे में सोचते हैं। हालांकि कंप्यूटर कोई आकारों में आते हैं और वो हमारे दैनिक जीवन में कोई अलग अलग कार्य करते हैं। जैसे डेस्कटॉप कंप्यूटर है, कोई लोग काम घर और स्कूल में डेस्कटॉप कंप्यूटर का उपयोग करते हैं। डेस्कटॉप कंप्यूटर को डेस्क पर रखा जाने के लिए डिजाइन किया गया है और आमतौर पर कंप्यूटर केस, मॉनिटर, कीबोर्ड और माउस सहित कुछ अलग अलग हिस्सों में बने होते हैं। यानी एक ऐसा कंप्यूटर जिसको हम लोग एक टेबल पर रख के काम करते हैं, जिसमें आपका monitor, keyboard, mouse, C P U, printer, U P S ये सारा एक साथ लगा हुआ होता है और वो एक ही जगह पर रख के काम करते हैं, उसको बोलते हैं Desktop computer. Desktop computer एक जगह से दूसरा जगह में ले जाने में प्रॉब्लम होता है, यानी हमको एक ही जगह पर रख के उसको काम करना है। वही दूसरा है laptop computer. Laptop computer portable होता है, जो हम एक जगह से दूसरा जगह आसानी से ले जा सकते हैं। अगर बिजली ना भी हो तो उसमें हमारा इनबिल्ट बैटरी लगा हुआ होता है, उससे हमारा काम होता है। और सेम काम होता है, जो काम हम डेस्कटॉप कंप्यूटर में करते हैं सेम वही काम लैपटॉप कंप्यूटर्स में भी होता है। दूसरा है आपका टैबलेट कंप्यूटर्स। टैबलेट कंप्यूटर्स जो पोर्टेबल है, जो हम लोग मोबाइल में यूज करते हैं, उसमें टच स्क्रीन रहता है, सेम उसी तरह का भी ये हमारा हर एप्लीकेशन भी हम लोग इसमें यूज कर सकते हैं। दूसरा है सर्वर। सर्वर एक कंप्यूटर है जो नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटर को जानकारी प्रदान करता है। जैसे जब आप भी इंटरनेट का उपयोग करते हैं तो आप किसी ऐसे सर्वर को देख रहे हैं जो सर्वर पर संग्रहित है। कोई वेबसाइट आंतरिक रूप से फाइलों को स्टोर और शेयर करने के लिए स्थानीय फाइल सर्वर का भी उपयोग करते हैं। यानी इंटरनेट के थ्रू जो भी चीज़ हम लोग को मिलता है, जो भी हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिलता है, वो इन्फॉर्मेशन सर्वर से ही ट्रांसफ़र होके हमारे डिवाइस में, चाहे वो डेस्कटॉप में हो, लैपटॉप में हो या मोबाइल में हो, वो ट्रांसफ़र होके आता है, जो हम लोग को दिखाया जाता है अपना स्क्रीन पर। अन्य प्रकार के कंप्यूटर जैसे स्मार्टफोन, वेरेबल यानी पहनने योग्य, गेम कंसोल, टीवी। देखिए टीवी में भी आजकल बहुत सारे एप्लीकेशंस होता है, वो भी एक तरह का कंप्यूटर है। स्मार्टफोन में भी हम लोग हर एप्लीकेशंस को यूज़ करते हैं, वो भी एक तरह का कंप्यूटर है। गेम कंसोल है जिसमें हम लोग गेम खेलने के लिए यूज़ करते हैं, वो भी एक आपका कंप्यूटर है। यानी जो भी चीज़ ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो निर्देश के अनुसार काम करता है, वो सारा चीज़ को ही हम लोग कंप्यूटर बोलते हैं। और ये अलग अलग कंप्यूटर का प्रकार है, जिसमें आप स्मार्टफोन ये सब को जानते हैं। अब देखिए इसमें है हार्ड hardware. Hardware hardware क्या है? hardware कंप्यूटर का कोई भी हिस्सा होता है, यानी जो भी भौतिक संरचना शामिल है, यानी जो भी पार्ट्स है, जैसे कीबोर्ड है, माउस है, मॉनिटर है, आपका हार्ड डिस्क है, मदरबोर्ड है, रैम है, ये जितना भी सारा पार्ट्स होगा, जैसे आपका प्रिंटर हो गया जिसमें हमको आउटपुट लेना है, कोई भी चीज़ प्रिंट करना है, स्कैनर है जो भी हम कोई भी इमेज को हम इनपुट करेंगे, कीबोर्ड हो गया जिससे हम लोग टाइप करेंगे कोई अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स, ये सारा चीज़ इनपुट के लिए जो भी है। और अलग जितना सारा पार्ट्स होगा वो सभी पार्ट्स को हम लोग बोलते हैं हार्डवेयर के अंदर में आता है। यानी जो भी एक एक पार्ट्स होगा, यानी जिसको आप देख सकते हैं, जिसको आप छू सकते हैं, और वो सारा है आपका हार्डवेयर। और बहुत सारा हार्डवेयर का पार्ट्स मिला के ही आपका एक कोई भी सिस्टम होता है जिस पे वो अपना काम करता है। हर हार्डवेयर पार्ट्स का अलग अलग काम है और सभी पार्ट्स मिलाकर ही आपका ये वर्क करता है, तभी हम लोग उसको बोलते हैं कि एक सिस्टम है कंप्यूटर का। दूसरा है देखिए आपका software. सॉफ्टवेयर यानी एप्लीकेशंस। एप्लीकेशन क्या है? निर्देशों का कोई भी सेट होता है जो हार्डवेयर को बताता है कि क्या करना है और इसे कैसे करना है। सॉफ्टवेयर के उदाहरण वेब ब्राउजर है, गेम्स और वर्ड प्रोसेसर शामिल है। यानी कोई भी आपका एप्लीकेशन जो है जिसमें हम लोग कुछ काम करते हैं वही हमारा है सॉफ्टवेयर।
जैसे आप टेक्स्ट को वेब ब्राउज़र में देख रहे हैं, ये एक सॉफ्टवेयर है। पेज पर क्लिक करने के लिए अपने माउस का उपयोग कर रहे हैं तो माउस एक hardware है, और जिसमें हम क्लिक कर रहे हैं, जैसे वेब ब्राउज़र में आप क्लिक कर रहे हैं तो वेब ब्राउज़र क्या हो गया, एक एप्लीकेशन हो गया। यानी जो भी हम कंप्यूटर में काम करेंगे वो किसी एक हमको सॉफ्टवेयर में ही करना है, और हर काम के लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर है, और हर अलग अलग सॉफ्टवेयर में अलग अलग निर्देश दिया हुआ, अलग अलग कमांड्स बना हुआ है, अलग अलग ऑप्शंस दिया हुआ है। उसी ऑप्शंस को यूज करके हम लोग एप्लीकेशंस को यूज करते हैं, यानी सॉफ्टवेयर को यूज करते हुए हमारा काम हम कंप्यूटर में आसानी से कर सकते हैं। अब ये इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम अपने डाटा या निर्देशों को कंप्यूटर में इनपुट करते हैं। इनपुट डिवाइस कंप्यूटर तथा मानव के मध्य संपर्क की सुविधा प्रदान करते हैं। कंप्यूटर में कोई इनपुट डिवाइस होते हैं, ये डिवाइसेस कंप्यूटर के मस्तिष्क को निर्देशित करती है कि वो क्या करे। इनपुट डिवाइस कई रूप में उपलब्ध है तथा सभी के विशिष्ट उद्देश्य है। टाइपिंग के लिए हमारे पास कीबोर्ड होते हैं जो हमारे निर्देशों को टाइप करते हैं, जो हमारा डाटा होगा उसको हम लोग इनपुट करते हैं। सब इसी तरह के इनपुट डिवाइस है जैसे keyboard, graphic pad, webcam, mouse, scanner, joystick, track ball, digital camera, microphone. ये सारा चीज़ से हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग हम डाटा दे सकते हैं। कोई वीडियो देना है तो वेबकैम का यूज करेंगे, आवाज़ इनपुट करना है तो माइक्रोफोन का यूज करेंगे, वीडियो इनपुट कर रहे हैं डिजिटल कैमरा का यूज करेंगे, कोई भी इमेज है उसको ये इनपुट करना है तो उसके लिए स्कैनर का यूज करेंगे, गेम के लिए कोई निर्देश देना है यानी इंस्ट्रक्शन देना है, इनपुट करना है तो उसके लिए जॉयस्टिक है, कोई हम ड्राइंग्स वगैरह करना चाहेंगे उसके लिए ग्राफिक्स पैड है, माउस से भी हम लोग कोई भी ड्राइंग करके इनपुट कर सकते हैं।